Hi super fans, I am Swapnil और इस वीडियो में मैं बताऊंगा कौन हो सकता है avengers का new leader. Marvel Cinematic Universe के फेज थ्री तक सभी को ये अच्छे से क्लियर था कि MCU के avengers का लीडर स्टीव रॉजर्स यानी कि Captain America है। टोनी स्टार्क के अलावा वही ऐसा इकलौता कैरेक्टर था जिसे इन्फिनिटी सागा में सबसे ज्यादा स्क्रीन टाइम मिला। Avengers एंड गेम के क्लाइमैक्स बैटल में टोनी के सेक्रीफाइस के अलावा मेन फोकस स्टीव रॉजर्स पे ही दिखा, जिसके बाद उसने MCU को अलविदा कह दिया। अब MCU का फेज फोर जिस तरह से आगे बढ़ता जा रहा है, वो दिन दूर नहीं जब avengers फिर से असेंबल होंगे और लड़ते दिखेंगे थैनोस से भी बड़ी किसी और थ्रेट से। लेकिन ऐसा होने पर जरूरत है एक ऐसे लीडर की जो ना ही सिर्फ स्टीव रॉजर्स की तरह सभी avengers को इकट्ठा रख पाए, बल्कि उसी के लेवल पे सभी को मोटिवेटेड भी रखे। MCU के फेज फोर में जहां कई नए सुपर हीरोज इंट्रोड्यूस हुए हैं, जिनमें Eternals, Moon Knight, She Hulk और शैंगची जैसे पावरफुल सुपर हीरोज हैं, लेकिन ये सभी काफी नए हैं और इन्हें avengers के लीडर्स के रूप में नहीं देखा जा सकता। अगर बात करें सबसे पुराने कैरेक्टर की जो इस पोस्ट के लिए एक दमदार कैंडिडेट है, तो टोनी स्टार्क के अलावा दो हज़ार आठ के आयरन मैन में ही इंट्रोड्यूस हुआ था James Rhodes भी। टोनी स्टार्क का सबसे पुराना फ्रेंड और एक responsible military officer James Rhodes ही आगे चल के बना सुपर हीरो War Machine. तब से लेकर अब तक सिवाय बैटल ऑफ न्यूयॉर्क को छोड़ के avengers की हर एक बैटल में War Machine एक इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करते हुए दिखा है। Captain America सिविल वॉर में एक एक्सीडेंट की वजह से पैरालाइज होने के बावजूद उसने अपनी रिकवरी की और वो Avengers इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम की फाइनल बैटल का पार्ट रहा। और avengers में सबसे सीनियर होने की वजह से James Rhodes एके War Machine इस रोल के लिए एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है। सबसे सीनियर कैरेक्टर से आते हैं सबसे जूनियर कैरेक्टर पे, यानी कि peter parker का स्पाइडरमैन। कुछ समय पहले तक मार्वल फैंस ये मानते थे कि स्पाइडरमैन ही आयरन मैन के टोनी स्टार्क का रिप्लेसमेंट है, लेकिन ये बात बिल्कुल भी सच नहीं है और recently Spiderman No Way Home ने ये क्लियर भी कर दिया है। मेरे एक पुराने वीडियो में भी मैंने मेंशन किया था कि टोनी स्टार्क के आयरन मैन की रियल रिप्लेसमेंट बनेगी रीरी विलियम्स, जो बनेगी super hero Iron Heart. Marvel Comics में भी टोनी स्टार्क की रिप्लेसमेंट रीरी विलियम्स ही रही है और स्पाइडरमैन का टोनी स्टार्क की लेगेसी से कोई भी कनेक्शन नहीं था, तो वो कभी भी आयरन मैन का सक्सेसर नहीं बनने वाला था। Captain America सिविल वॉर में फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस हुआ peter parker अपनी इंडिविजुअल तीनों मूवीज में सेल्फ डिस्कवरी और इस वर्ल्ड में अपनी पहचान बनाते हुए दिखा। peter parker शायद MCU के उन कैरेक्टर्स में से एक है जिसने सबसे ज्यादा ग्रोथ की है। स्पाइडरमैन नो वे होम में हमने उसे एक ऐसा डिसीजन लेते देखा जिसमें उसने खुद के बारे में ना सोच के दुनिया को बचाने के लिए अपनी खुद की आइडेंटिटी सेक्रीफाइस कर दी। और इवन दो peter parker ने सही, स्पाइडरमैन अभी भी avengers की टीम का पार्ट है, लेकिन मार्वल और सोनी के स्पाइडरमैन कैरेक्टर को लेके जो कंफ्लिक्ट्स हैं उन सब की वजह से मुश्किल ही है कि स्पाइडरमैन कभी फ्यूचर में हमें avengers टीम को लीड करता दिखे। और साथ ही मुश्किल है इस अगले कंटेंडर का avengers की टीम का लीडर बनना। star lord एक ऐसा सुपर हीरो है जिसने पूरे यूनिवर्स में अर्थ से लेकर नोवेयर तक और ईगो से लेकर टाइटन तक की जर्नी की हुई है और साथ ही उसके पोर्टफोलियो में गार्डियंस की इस गैलेक्टिक टीम को लीड करने का एक्सपीरियंस भी है। Even though Star Lord time के साथ और मैच्योर और एक टीम प्लेयर बन चुका है, लेकिन अपने इमोशंस को प्रॉपरली कंट्रोल ना कर पाने की वजह से मुश्किल ही है कि वो avengers की टीम का लीडर बन सके।
गार्डियंस के टीम के लीडर से चलते हैं वकांडा के लीडर की तरफ। टचाला के black panther ने भी कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर से ही डेब्यू किया, जिसके बाद हमने उसे देखा वकांडन सिविल वॉर में किलमॉन्गर के अगेंस्ट लड़ते, जिसे हरा के टचाला बना वकांडा का किंग यानी कि black panther. और वकांडा की टेक्नोलॉजी का एक्सेस पूरी दुनिया को देख के टचाला ने खुद को एक अच्छा लीडर भी प्रूव किया। लेकिन सैडली चैडविक बोसमैन की डेथ की वजह से टचाला का कैरेक्टर अब आगे कंटिन्यू नहीं हो पाएगा। और इवन दो वकांडा के राजा के रूप में हम किसी और कैरेक्टर को जरूर देखेंगे, लेकिन चैडविक बोसमैन के टचाला के अलावा कोई और black panther फिलहाल तो लीडर के रूप में नहीं दिख सकता। एक किंग से दूसरे एक्स किंग यानी कि बात करते हैं सन ऑफ ओडिन thor Odinson की। गॉड ऑफ थंडर thor उन सुपर हीरोज में से है जिसने इस यूनिवर्स की पूरी जर्नी के साथ साथ खुद भी एक इमोशनल जर्नी की है। असगार्डियंस में काफी यंग 1500 साल का thor अपनी अब तक की जर्नी में काफी सारी बैटल जीतने के साथ साथ कई चीजें खो भी चुका है। MCU के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट सुपर हीरोज में से एक thor Avengers एंड गेम में अपने डिप्रेशन को फाइट करके उसे भी ओवरकम कर चुका है। और इवन दो वो avengers के लीडर के रूप में एक स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है, बट वो फिलहाल अवेंजर गिरी छोड़ के जा रहा है लव गिरी करने, और मोस्ट प्रॉब्ली वो खुद भी नहीं चाहता avengers का लीडर बनना। एक स्ट्रॉन्गेस्ट अवेंजर से चलते हैं दूसरे स्ट्रॉन्गेस्ट अवेंजर यानी कि कैरल डैनवर्स की Captain Marvel. Even though Captain Marvel का इंट्रोडक्शन MCU में Avengers इन्फिनिटी वॉर के बाद हुआ है, बट MCU टाइमलाइन के हिसाब से कैरल डैनवर्स सबसे पुरानी avengers में से एक है। इनफैक्ट निक फ्यूरी ने avengers की टीम का नाम कैरल डैनवर्स के एयरफोर्स साइन पे ही रखा है। इस पावरफुल सुपर हीरो को उसकी पावर्स टेसरैक्ट की वजह से मिली थी, जो उसे MCU के सुपर हीरोज में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट में से एक बनाता है। और even though Avengers end game में कैरल डैनवर्स का एक छोटा सा पार्ट था, बट वो थैनोस को हैंड टू हैंड कॉम्बैट में इक्वल टक्कर देती दिखी। captain marvel Avengers की लीडर के रूप में एक स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है, लेकिन उसकी पावर्स इतनी ओवर पावरिंग है कि वो टीम वर्क की जगह अकेले ही फाइट करने में विश्वास रखती है। और वो खुद को सिर्फ एक प्लेनेट अर्थ पे लिमिटेड नहीं रखना चाहती, बल्कि वो पूरे यूनिवर्स की सुपर हीरो है। लेकिन जिस तरह का नेगेटिव रिएक्शन Marvel FANS का captain marvel की एक्ट्रेस ब्री लार्सन को लेके आया था, मुश्किल ही है कि उसे MCU के लीडर के रूप में फैंस एक्सेप्ट भी करेंगे। captain marvel ना सही, लेकिन इस नेक्स्ट कंटेंडर को MCU फैंस ऑलरेडी Avengers के लीडर के रूप में एक्सेप्ट कर चुके हैं। MCU के फेज वन से फेज थ्री तक के इन्फिनिटी सागा में स्टोरी मोस्टली रिवॉल्व हुई इन्फिनिटी स्टोन्स के अराउंड, और फिर Avengers एंड गेम में इन्फिनिटी स्टोन्स डिस्ट्रॉय होने के बाद MCU का फोकस शिफ्ट हो गया है मल्टीवर्स की तरफ, और मल्टीवर्स को doctor strange से बेटर कोई नहीं जानता। यही रीजन रहा है कि Spider-Man नो वे होम में भी doctor strange हमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हुए दिखा। स्टीफन स्ट्रेंज जब हमें इंट्रोड्यूस हुआ था तब वो एक ईगोइस्टिक सर्जन था, लेकिन मूवी के एंड तक वो सॉर्सरर सुप्रीम के रूप में एक मैच्योर इंसान बन गया था। Avengers इन्फिनिटी वॉर और Avengers एंड गेम में थैनोस को हराने के लिए doctor strange ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, जिसके बाद Spider-Man नो वे होम में उसने कोशिश की पीटर को मेंटर करने की, लेकिन उसकी एक गलती की वजह से मल्टीवर्स ब्रेक हो गया, जिसका रिजल्ट उसे खुद सहना पड़ा Doctor Strange in the Multiverse of Madness में।
और मूवी के क्लाइमैक्स में क्रिस्टीन के वेरिएंट से बात करके उसने खुद को भी दिया एक इमोशनल क्लोजर। अपनी स्पाइडरमैन नो वे होम में की हुई गलती को doctor strange सुधारता दिखा मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस में, जहां पर उसने एक न्यू और यंग सुपर हीरो अमेरिका शावेज की मदद की, जो ये हिंट देता है कि doctor strange new super heroes को गाइड करने के साथ साथ उन्हें लीड भी कर सकता है। और मल्टीवर्स की वजह से जिस तरह के न्यू थ्रेट्स आते जा रहे हैं, avengers को एक ऐसा लीडर चाहिए जो ऐसी थ्रेट को पहले भी हैंडल कर चुका है। और यही रीजन है कि doctor strange इस लिस्ट में काफी ऊपर है। ऑल्दो इसमें कोई डाउट नहीं है कि Scarlett Witch भी doctor strange से पावरफुल सुपर हीरो है, लेकिन जो चीजें Doctor Strange multiverse of madness में हुई है उसके बाद होपफुली Scarlett Witch वापस जरूर आएगी, बट उसे खुद को फिर से संभालने और सही रास्ते पे लाने में काफी टाइम लगेगा, जो शायद MCU के फेज 5 के बाद ही होगा। और last but not the least बात करते हैं MCU के लीडर के रूप में avengers के टॉप कंटेंडर की। इस कैरेक्टर से हम फर्स्ट टाइम मिले थे 2014 की Captain America the Winter Soldier में, जिसे MCU में उसके नाम से बेटर उसके सुपर हीरो नाम से जाना गया है। मैं बात कर रहा हूँ sam wilson यानी कि the falcon की। Avengers एंड गेम के एंड में स्टीव रॉजर्स ने अपनी शील्ड के साथ साथ Captain America का नाम भी दे दिया sam wilson को, जिसकी आगे की जर्नी हमें देखने मिली डिज्नी प्लस की mini series the Falcon and the Winter Soldier में। इनिशियली sam wilson ने शील्ड दे दी थी गवर्नमेंट को म्यूजियम में रखने के लिए, लेकिन जब उसने रियलाइज किया कि गवर्नमेंट जॉन वॉकर के रूप में एक और Captain America बना रही है जो इस रोल को डिजर्व नहीं करता, तो उसने अपनी शील्ड वापस लेने की ठान ली। इस शो के एंड में स्टीव रॉजर्स की शील्ड और अपने न्यू सूट के साथ falcon बना Captain America, और ये शो खत्म हुआ Captain America and the Winter Soldier के रूप में। और इवन दो sam wilson अब Captain America बन चुका है, लेकिन उसके स्ट्रगल्स एक ब्लैक अमेरिकन होने की वजह से स्टीव रॉजर्स से काफी अलग रहे हैं। साथ ही उसके पास सुपर सोल्जर सीरम जैसी कुछ एडिशनल सुपर पावर्स भी नहीं है, तो मोस्ट प्रॉब्ली इस कैरेक्टर को हम Captain America 4 के बाद avengers की टीम को लीड करते हुए देख सकते हैं। ऑल्दो sam wilson से भी सीनियर सुपर हीरोज हैं जो अभी भी MCU में एग्जिस्ट करते हैं, जैसे कि Ant-Man, Bucky Barnes, Bruce Banner और हॉकाई। बट ये सभी कैरेक्टर्स किसी ना किसी तरह के इमोशनल ब्रेकडाउन्स और मेंटल ट्रॉमा से गुजरे हुए हैं। और even though Thor, Captain Marvel और doctor strange काफी स्ट्रॉन्ग कंटेंडर्स थे, लेकिन avengers के लीडर के रूप में Captain America के रिप्लेसमेंट Captain America ही करता हुआ दिख सकता है। आपके हिसाब से new avengers की टीम का लीडर कौन हो सकता है, मुझे कमेंट्स में लिख के बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कर देना, क्योंकि वो एकदम फ्री है। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।